बच्चों, अभी हमारा पार्ट तीन कंटिन्यू है। आगे के पैराग्राफ हम देखेंगे। भोज किश्चित ऊचे भवान राहु सचेत अहम राहु रूपाय तुभ्यं दानं दास्यामि दानानुग्रहण त्वां गर्व निश्चय शांत भविष्यति। भोज बोलते हैं किश्चित ऊंचे मतलब जोर से, ऊंची आवाज में। यदि आप भवान मतलब आप, राहु सचेत, यदि आप राहु बनते हैं, राहु का रूप धारण करते हैं, तो मैं राहु को शांत करने के लिए दानी बनूंगा। तो देखेंगे, यदि आप राहु बनते हैं, राहु का रूप में स्थित हो, तो मैं तुमको दान दूंगा। दान लेने से तुम्हारा यह गर्व निश्चित रूप से शांत होगा। युवक विहस्यम चातुर्ण्यम यदि भवान दानी तर्हि अहं संतुष्टः भवतः दानस्य प्रयास निष्फल भविष्यति सर्वतः अलुब्ध अहं भवतः दानम न ग्रहीष्यामि। अब देखो, युवक जो है हंस करके चतुराई से बोलता है। विहस्य मतलब हंसना और चतुर्ण्यम मतलब चतुराई। यदि आप दानी हैं तरही, तरही मतलब तो मैं क्या हो जाऊंगा, संतुष्ट हो जाऊंगा। यदि आप दाता बनते हैं, दानी बनते हैं, तो मैं क्या हूं, संतुष्ट हूं। भवतः दानस्य प्रयास निष्फल भविष्यति, जिससे क्या हो जाएगा आपका हर प्रकार से दान देने, दान जो होगा, दान देने का प्रयास निष्फल होगा। सर्वतः अलुब्ध अहम भवतः दानम न ग्रहीष्यामि, हर प्रकार से निर्लोभी मैं आपका दान ग्रहण नहीं करूंगा। निर्लोभी मतलब लालची नहीं, लोभी का मतलब होता है लालची और लोभी का अपोजिट वर्ड है, विरोधी शब्द है निर्लोभी। तो मैं आपका जो दान देने की इच्छा है उसको सफल होने दूंगा नहीं, मैं दान ग्रहण करूंगा नहीं। एवं उत्तरोत्तरम विवादरत्यो भोज युवकों मध्ये यदा संतोषस्य विषय समुपस्थित तदा समागत्य संतोष सर्वं शांत भवति इति वचनानुसारं विवादो अपि स्वयं एवं शांत। अब देखेंगे बच्चे, यहाँ पे हम पूरे पाठ में देखें कि राजा और युवक दोनों एक दूसरे से बड़ा होने का बात कर रहे थे कि मैं तुमसे बड़ा हूं तो तुम मैं तुमसे बड़ा हूं। लेकिन इस प्रकार उत्तरोत्तर विवाद के अंत में भोज और युवक के मध्य में जब संतोष का विषय आता है तब संतोष प्राप्त होते ही सब शांत हो जाता है। इस वचन के अनुसार विवाद भी स्वयं ही शांत हो गया। जब राजा और युवक के बीच में संतोष शब्द आ गया तो देखो यहाँ पे पूरा विवाद शांत हो गया। अंते चतुरम ज्ञानेन गुणेन च उपेतम तम पंडितम युवकम प्रणम धाराधिपति राजा भोज अवदत। अये घंट पंडित गुण पूजके धारा देशे भवत स्वागतम अस्ति। अंत में चतुरम मतलब चतुर, ज्ञान और गुण से युवक युक्त उस पंडित युवक को प्रणाम करके धारा देश के स्वामी महाराज ने कहा, मतलब राजा भोज उस युवक को ज्ञानी और चतुर मानते हुए बोलते हैं कि तुम हे युवक, तुम ज्ञानी भी हो और चतुर भी हो, इसलिए मैं आपको क्या करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। और बोलते हैं, हे घंट पंडित, गुण पूजके धारा देशे भवतः स्वागतम अस्ति। गुणों के पूजा, गुणों के पुजारी ऐसे आपका धारा देश में स्वागत है। पहले हम देखेंगे, पहले लाइन में ही लिखा था राजा भोज जो थे विद्या प्रेमी, कला प्रेमी और नृत्य प्रेमी और प्रजा प्रेमी है। तो वहाँ वही यहाँ पे आ रहा है कि धारादेश जो कैसा है, जो व्यक्ति गुणवान होता है उस, उस गुणवान व्यक्ति के महत्व को समझा जाता है यहाँ पे। भगवान विजयी जाता, या आप विजयी हुए। संतुष्टम जन्म न को अपि पराजेतुम अर्हति। संतुष्टम, संतुष्टम मतलब संतोष, जन्म मतलब व्यक्ति, को अपि मतलब कोई भी, पराजेतुम अर्हति मतलब कोई पराजित करता नहीं कर सकता है। संतुष्ट व्यक्ति को कोई हरा नहीं सकता है। ये तो ही संतोष एवं पुरुषस्यम परम निधानम वर्तते, क्योंकि संतोष ही पुरुष का श्रेष्ठ खजाना है, क्योंकि संतोष ही पुरुष का श्रेष्ठ खजाना है। देखो हमारा टाइटल जो है चैप्टर का, पाठ का नाम है परम निधानम का, मतलब पुरुष का श्रेष्ठ खजाना क्या है, मतलब श्रेष्ठ खजाना क्या है, तो संतोष। यहाँ पे है टाइटल जो होता है अपना पाठ का नाम सिद्ध होता है। बच्चे हमारा पाठ यहाँ पे तीन पूरा होता है। आगे के चैप्टर में हम स्वाध्याय देखेंगे आगे के लेक्चर में। धन्यवाद।